हेलो फ्रेंड्स, Eazy2Cook में आपका स्वागत है और आज हम बनाएंगे mix vegetable, जिसको बनाना बहुत आसान है और इस mix vegetable को हम बनाएंगे विदाउट अनियन और गार्लिक। यहाँ पर हमने कढ़ाई में ऑयल डालकर अच्छे से गर्म कर लिया है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और सबसे पहले हम यहाँ पर 2 मीडियम साइज आलू हैं जिसको हमने छोटा और मोटा काट लिया है, उसको हम फ्राई करेंगे। यहाँ हमने आलू कच्चा ही लिया है और आलू को हमने जब तक फ्राई करना है जब तक कि ये पूरी तरीके से कुक ना हो जाए। आलू अच्छी तरीके से कुक हो गए हैं, फ्राई हो गए हैं और इनको टेस्ट करने के लिए आप एक आलू ऐसे साइड में ले जाइए और उसको ऐसे काट कर देखिए। ये देखिए, ये 2 पीस में हो गया है। It means हमारा आलू अच्छी तरीके से कुक हो गया है। आलू को हम निकाल लेंगे। हम गरम तेल में ही हम डाल देंगे गोभी। यहाँ हमने एक मीडियम साइज गोभी ली थी जिसको हमने बहुत मोटे मोटे पीसेस में काटा है, आप देख सकते हैं। यहाँ हमने एक फ्लोरेट के 2 पीस किए हैं। आपको गोभी को ऐसे ही काटना है। अगर आप गोभी को बहुत छोटे छोटे पीसेस में काटेंगे ना फ्रेंड्स, तो जब हम इसको तलते हैं तो तलने के बाद ये श्रिंक हो जाती हैं, उसके बाद इसका टेक्सचर खराब हो जाता है। इसीलिए आप गोभी के जो फ्लोरेट्स हैं उसको आप थोड़ा मोटे मोटे ही काटिएगा। और गोभी को भी हम जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाएगी जब तक हम इसको फ्राई करेंगे और गैस की फ्लेम को अब हम फुल कर लेंगे। ये देखिए, गोभी के ऊपर अच्छे से कलर आ गया है, बहुत बढ़िया तरीके से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम गोभी को निकाल लेंगे। अब हम एक मीडियम साइज गाजर है उसको भी हमने छोटा और मोटे पीसेस में काटा हुआ है, इसको भी हम थोड़ा सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। Mix Veg जब हम बनाते हैं तो हम सारी ही सब्जियों को फ्राई करते हैं और friends restaurant style mix veg बनाने के लिए हमें अपनी सब्जियों को फ्राई तो करना ही पड़ेगा। ये देखिए, गाजर पर भी हल्का हल्का सा कलर आ गया है और ये थोड़ा श्रिंक भी हो गई है। अब हम इनको भी निकाल लेंगे। अब हम गरम तेल के अंदर 2 मीडियम साइज शिमला मिर्ची है जिसको हमने छोटा और मोटा पीसेस में काटा है, ये भी डालेंगे। 5 से 7 बीन्स हैं, इनको भी हमने ऐसे ही मोटा काट लिया है, ये भी डाल देंगे। और 4 सर्विंग स्पून उबली हुई मटर है, ये भी डाल देंगे। और इन सबको डालने के बाद हम इनको बस केवल 1 से 2 मिनट तक ही फुल फ्लेम पर हम इनको कुक कर लेंगे, फ्राई कर लेंगे। 1 से 2 मिनट हो गया है। ये शिमला मिर्च वगैरह भी हम सब निकाल लेंगे। हमने वैसे भी शिमला मिर्च और बीन्स और मटर को ज़्यादा फ्राई करने की नीड नहीं है। हमने फ्रेंड्स जो सब्जियां फ्राई की थी उसको हमने एक स्ट्रेनर में डाल के रखा है जिससे कि इसका एक्सेस ऑयल निकल जाए। तो चलिए अब आगे का जल्दी से प्रोसेस कर लेते हैं। हमने उसी कढ़ाई में 2 सर्विंग स्पून ऑयल रहने दिया है। ऑयल हमारा ऑलरेडी गर्म है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और सबसे पहले 2 टेबलस्पून हम डाल लेंगे साबुत धनिया, हाफ टी स्पून हींग, 1 टीस्पून जीरा। हमारे ये तीनों चीज़ें अच्छे से आप देख सकते हैं भुन गई हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। यहाँ हमने 4 मीडियम साइज टमाटर, 1 इंच अदरक का टुकड़ा और 2 हरी मिर्ची लेकर उसका अच्छे से पेस्ट बना लिया है। और इस टमाटर के पेस्ट को हम जब तक अच्छे से भूनेंगे जब तक कि इसका मॉइस्चर खत्म ना हो जाए। और गैस की फ्लेम को भी हम फुल कर लेंगे। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका जो मॉइस्चर था वो खत्म हो गया है, ऑयल अच्छे से सेपरेट हो गया है। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पर हम डालेंगे मसाले। सबसे पहले हम डालेंगे 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और 2 टीस्पून हम डालेंगे धनिया पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची powder, 2 teaspoon kitchen king powder और 1.5 टीस्पून नमक। ये सब मसाले डालने के बाद हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को स्लो ही रहने देंगे। मसाला अच्छे से भून गया है, ऑयल भी सेपरेट होने लगा है। गैस की फ्लेम को हम स्लो ही रहने देंगे और स्लो फ्लेम पर जो हमने सब्जियां फ्राई की थी ये सारी सब्जियां हम इसके अंदर डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। और साथ ही इसमें थोड़ा सा हमने अदरक काट के रखा है लंबे लंबे पीसेस में, ये भी डाल देंगे। मसाले में सभी सब्जियां अच्छे से कोट होने के बाद, अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसको लगभग 1 से 2 मिनट तक ढककर पकाएंगे और गैस की फ्लेम को स्लो ही रहने देंगे। 1 से 2 मिनट हो गया है, लिड को उतार कर देख लेंगे और सब्जी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, हमारी सब्जी में से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है और हमारी सब्जी अब बनकर रेडी भी हो गई है। अब हम अपने इस mix vegetable के अंदर थोड़ी सी डालेंगे कसूरी मेथी, लगभग 1 सर्विंग स्पून कसूरी मेथी है, ये भी डालेंगे। और 1 सर्विंग स्पून लगभग हम डालेंगे क्रीम। क्रीम इसमें ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं और क्रीम की जगह आप फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं। और 1 टीस्पून हम डाल देंगे इसमें गरम मसाला पाउडर। ये सब चीज़ें डालने के बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हम स्लो ही रहने देंगे। कसूरी मेथी डालने से भी इसका अरोमा, इसकी खुशबू बहुत बढ़ जाती है। तो आप देख सकते हैं ये जो हमारी mix veg है बन गई है रेस्टोरेंट स्टाइल। क्रीम डालने से जो इसके ऊपर एक ग्लेज आता है ना, जो एक शाइन करती है ये सब्जी, ये बहुत बढ़िया लगती है, देखने में भी अच्छी लगती है। हमारी mix veg सब्जी हो गई है तैयार और सर्व करने से पहले हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे।
और अब हम अपनी सब्जी को डालेंगे एक सर्विंग डिश में।